आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर दृष्टि द विजन में। आज हम देखेंगे लूसेंट का अगला वीडियो लेकर मैं आया हूँ लूसेंट जीके का, जिसमें हम भारत का सामान्य ज्ञान देख रहे हैं इंडियन जीके को। इसमें मैं थर्टी क्वेश्चन को लेकर आया हूँ। क्वेश्चन इस प्रकार है, जैसे कि बैरोमीटर के पाठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? मतलब जो बैरोमीटर होता है उसका जो मापन होता है उसमें तेजी से जब गिराव गिरावट आती है तो वह किस बात का सूचना देता है या किस बात की सूचक होता है? तो वह आता है तूफान के आने का। तूफान जो आने वाला है या तूफान का जो सूचक कौन देता है? बैरोमीटर के द्वारा। जो भारत में मरुस्थली स्थान है या मरु स्थल है का क्या नाम है? भारत में जो रेगिस्तान पाया जाता है जिसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे थार के रेगिस्तान के नाम से जानते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जो नेशनल पार्क है काजीरंगा, वह किस राज्य में स्थित है? तो उसका सही आंसर है असम। पृथ्वी अपनी ध्रुवी पर किस दिशा में घूमती है? जो पृथ्वी का जो घूर्णन हो रहा है वह किस दिशा से, किस दिशा में हो रहा है? तो पृथ्वी जो घुमा, घूम रही है, जो घूर्णन कर रही है, वह पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। उज्जैन जहां पर कुंभ का मेला लगता है, ये उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे पर बसा हुआ है। किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? मतलब जो धातुएं हैं जैसे कि सोना, चांदी, लोहा, कॉपर, एल्यूमिनियम, ये सभी धातु है, उनमें सबसे अधिक सुचालक धातु कौन सी है जिसमें बिजली सबसे अधिक मात्रा में या सबसे तेजी से प्रवाहित तो होती है? तो उसका सही आंसर होगा चांदी। चांदी एक ऐसी धातु है जिसमें सबसे अधिक बिजली या सबसे तीव्र बिजली का सुचालक माना जाता है या सबसे तीव्र बिजली की सुचालक है। इसी प्रकार सातवां क्वेश्चन है इसमें, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? जो राज्यसभा है उसके जो सदस्य बनते हैं वह कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा छह वर्षों के लिए वह चुने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदी दिवस या सॉरी हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? आठवां क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा देवनागरी। देवनागरी एक ऐसी लिपि है जो कौन सी भाषा का है, कौन सी भाषा की लिपि? हिंदी भाषा की लिपि है। कौन सी? देवनागरी। अगला क्वेश्चन है, हमारी जो आकाशगंगा है जो आकाश गंगा को क्या नाम से जाना जाता है? जो आकाश गंगा है उसे दूध मेखला या मिल्की वे के नाम से जाना जाता है। हमारी आकाश गंगा को क्या नाम से जाना जाता है? तो उसे दूध मेखला या मिल्की वे के नाम से जानते हैं। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो यह इसका सही आंसर होगा उदांत मार्तंड। ग्यारहवा क्वेश्चन इसमें लिया गया है, सूरदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? मतलब जो तुलसीदास जी के द्वारा रामचरितमानस को हिंदी भाषा में लिखा गया है, तो हिंदी भाषा में किस बोली के किस बोली में इस रामचरितमानस को लिखा गया है? तो जो अवधि एक बोली बोली जाती है उस भाषा में रामचरितमानस को लिखा गया सो तुलसीदास जी के द्वारा। हरियाणा राज्य के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? तो इस, इसका सही आंसर होगा उदय भानु हंस। क्या है? हरियाणा राज्य के राज्य कवि है उदय भानु हंस। इसमें अगला क्वेश्चन दिया गया है, अगला तेरहवा क्वेश्चन देखेंगे हम इसमें, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई? मतलब जो ओलंपिक्स खेले जाते हैं जो आधुनिक में, उसकी शुरुआत कहां से और कौन से सन में हुई? तो उसका एथेंस नामक स्थान से यूनान, एथेंस जो पुराना वर्तमान में एथेंस और प्राचीन में यूनान नाम से हम जानते थे, वहां से अठारह सौ छियानवे में इसकी शुरुआत हुई ओलंपिक्स की। अगला क्वेश्चन है इसमें चौदहवा, भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? मतलब जो आठ बार भारत स्वर्ण पदक जीता है ओलंपिक्स में भारत ने, तो वह खेल है हॉकी। हॉकी में भारत ने आठ बार स्वर्ण पदक जीता ओलंपिक्स में। भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कब जीता था? तो भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक 1980 में जीता था। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो गोबर गैस में जो गैस है उसमें मीथेन गैस पाई जाती है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? तो इसका सही आंसर होगा लोकमान्य तिलक साहब ने यह नारा दिया था।
इसमें मैं अगला क्वेश्चन लेकर आया हूँ, क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत में ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? मतलब भारत ने पहली बार किस वर्ष में ओलंपिक्स में भाग लिया था? तो यह लिया था सन 1900 में। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो इसका सही आंसर है कर्णमन, सॉरी कर्ण, कर्णम, कर्णमम, Karnam Malleswari, Malleswari. Back to the Vedas, back to the Vedas, Vedas वेदों की ओर लौट चलो का नारा किसने दिया? जो वेदों की ओर लौट चलने की बात कही है, यह महर्षि दयानंद जी के द्वारा यह नारा दिया गया, वेदों की ओर लौटने का। अगला क्वेश्चन है इसमें, प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा, यह गीत की रचना किसने की? तो इसकी रचना की श्यामलाल गुप्त पार्षद के द्वारा यह गीत लिखा गया। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी से के कारण होती है? मतलब जो पशु दूध देने वाले जो पशु होते हैं उनमें एक बीमारी होती है मिल्क फीवर। मिल्क फीवर वाली जो बीमारी है वह किस कारण से होती है? तो यह कैल्शियम की कमी के कारण यह बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन है इसमें, मानव शरीर के किस अंग के द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? मतलब ये यूरिया होता है मानव शरीर के जो के अंग में, उसे रक्त से फिल्टर किया जाता है, तो वह काम करता है किडनी, जिसे हम गुर्दे के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें लिया गया है चौबीसवां, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो यह प्रोफेसर अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र या इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, मिस्टर प्रोफेसर अमर्त्य सेन। अगला क्वेश्चन है इसमें, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र में वादन में विख्यात रहे हैं? मतलब जो भारत में एक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस यंत्र के वादन में विख्यात रहे हैं? तो यह शहनाई बजाने के लिए प्रसिद्ध थे, जिसे जिन्होंने को भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न से सम्मानित किया गया। यह क्वेश्चन 2019 में MPPSC के द्वारा पूछा गया था प्रीलिम्स में। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा सी रामगोपालाचारी भारत के अंतिम गवर्नर जनरल रहे हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया? तो इसका सही आंसर होगा रूस, जिसे हम वर्तमान में रशिया नाम से जानते हैं। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का क्या नाम है? जो उत्तरी ध्रुव में जो भारतीय अनुसंधान केंद्र है उसका नाम है हिमाद्री। हिमाद्री नाम से हम उसे जानते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन है, विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो यह विश्व में पहली बार चढ़ने वाली माउंट एवरेस्ट पर प्रथम महिला थी, कहाँ की? जापान की। उनका नाम था जुई जुनको तबाई। जुनको तबाई एक महिला है जो माउंट एवरेस्ट पर विश्व में सबसे पहली चढ़ी है। आज के वीडियो में इतना ही, हम आगे की बातचीत इससे अगले वीडियो में करेंगे। Thank you so so much watching the video. आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है कि प्लीज़ इस चैनल को पर सब्सक्राइब को बढ़ाएँ और चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you so much. और इस पर विभिन्न प्रकार के वीडियोस मेरे द्वारा दिए गए हैं, जैसे important dam of in India, Bharat के प्रमुख बांध, भारत के भूगोल के कुछ लेक्चर्स कराए गए हैं, IAS कैसे बने, रीजनिंग में घड़ी और पासे वाले चैप्टर को देखा गया है और भी बहुत सारे वीडियो इस पर दिए गए हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा उनको भी।